तोयोटा यारिस और पपजी मोबाइल को प्रेसेंट्स ब्रेकिंग पॉइंट हाइ अल्टिटूड वाफेर स्कूल को पावद बाइ वीव वी 11 प्रो पॉलिसी बाजार डॉट कॉम और लाइसी एक नया दिन आइस्क्राफ्ट टेस्ट में अच्छे अंक हासल करने का एक नया मौका अब चाहे धर्ती फटे या आस्मान टेस्ट तो आज ही पुरा किया जाएगा फौजियों के लिए राहत की बाद ये है कि बारिश के कोई आसार मज़र नहीं आ रहे है हमने प्रैक्टिस तो की थी लेकिन आइस्वाल टेस्ट इतना आसान नहीं था मैं इसे लेकर थोड़ा नर्वस था पर इसे करने के अलावा मेरे पास कोई आप्शन नहीं था जहां टेस्ट रोका गया था वहीं से दोबारा शुरू कर दिया गया है फोर पॉइंट टेस्ट से जब हमने चड़ना शुरू किया तो हम सबने गौगल्स पहन रखे थे और सारे गियर साथ थे उसी वक्त बारिश शुरू हो गई और उसकी वज़े से चारों तरफ धुन चा गई मेरे गौगल मेरी नाप तक आ रहे थे इसलिए मेरी सांस की वज़े से मुझे देखने में दिक्कत हो रही थी और मुझे बर्व की दिवार नजर नहीं आ रही थी मतलब जब मैं चड़ रहा था तो मुझे दिवार देखी नहीं रही थी ऐसा लग रहा था कि मैं अंधा हो गया हूँ और जो इंस्ट्रक्टर थे वो नीचे से इंस्ट्रक्शन दे रहे थे कि मुझे किस तरह से करना चाहिए जब भी मैं अपना फिलर गलत जगा पर मार रहा था तो वो मुझे गाइड करते थे कि मुझे उसे 90 डिग्रीज पर मारना चाहिए तो मैं इंस्ट्रक्शन को फॉलो करते हुए आगे बढ़ रहा था मैं मुश्किल से फिलर को गड़ाने की कोशिश करी रहा था कि अचानक मेरा पैर फिसल गया और मैं नीचे फिसलने लगा उस वक्त मेरे दिल की धड़कने बहुत थेज हो गई थी मुझे लगा कि मैं सीधा नीचे जाओंगा और फिर बचूंगा नहीं लेकिन फाइनली मैं उपर तक पहुंची गया जिस पर हम चड़ रहे थे वो खड़ी चटान थी दिवार पर इतनी ज्यादा बर्व थे कि उसे तोड़कर चड़ना बहुत मुश्कल था तो कई मुश्किली थी और हमें उसमें कम से कम समय में चड़ना था जो टेस्ट मुझे दिया गया था वो सबसे ज्यादा खड़ी ढलान वाला टेस्ट था मैं उपर तक तो नहीं पहुच पाया था मैं बीच में ही था जब मेरा टाइम खत्म हो गया था इसलिए इंस्ट्रक्टर ने मुझे से कहा कि बस बहुत हो गया अब नीचे उतर आओ गिरते तापमान के साथ बर्फ की दीवार कॉंक्रीट की तरह सक्त होती जा रही है सिर्फ टेक्नीक में महारत के जरिये ही इस दीवार को जीता जा सकता है अगर जरा कमजोर पड़े तो ये जानलेवा बन सकती है साव पर चलिए पर चलिए पर चलिए पर चलिए राइट करो प्ली नैट आख लाइम टों ताइम आए देखते हो एक टों ये तो आज तक की सबसे मुश्किल चड़ाई थी तमाम कोशिशों के बावजूद ज्यादतर फौजी इस टेस्ट में अच्छा प्रदर्शन नहीं कर पा रहे हैं बर्फ की दीवार और बर्फीली बारिश दोनों की सबसे बड़ी तुश्मन बन गई है पिछली रात ही मेरे गलव्स गेले हो गए थे तो जब हमने चड़ने की शुरुआत की मुझे समझ में आने लगा कि मेरा दाहिना हाथ थोड़ा सुन पड़ रहा है पर योधा डटे हुए हैं ना सिर्फ उनका ध्यान अच्छे नंबर लाने पर है बलकि ये दुनिया के एक सबसे मुश्किल मोर्चे की तैयारी भी है यहां इस इलाके पर जीत हासल करना दुश्मन को हराने की बुनियाद बन जाता है यहां जाता है